यूपी में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है और अब उसके बाद बारी है टिकट बांटने की। और इसीलिए बीजेपी ने अपनी जो प्रदेश चुनाव समिति का गठन किया है, उसकी पहली बैठक सोमवार को यहीं पार्टी कार्यालय पर होगी। शाम चार बजे से ये बैठक रखी गई है। दरअसल उत्तर प्रदेश में जो चुनाव होने हैं, उसको लेकर बीजेपी ने एक प्रदेश चुनाव समिति का गठन किया है, जिसमें 19 सदस्य जो है वो सरकार के मंत्री भी हैं, उसमें मुख्यमंत्री भी हैं, दोनों उप मुख्यमंत्री भी हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं, महामंत्री संगठन है, तमाम अलग-अलग पदों पर जो लोग हैं वो उसमें शामिल हैं। इसके अलावा एक पदेन जो सदस्य है उसको भी उसमें शामिल किया गया। चार विशेष आमंत्रित सदस्य हैं। कुल 24 सदस्यों की वो प्रदेश चुनाव समिति बनाई गई है और उसकी पहली बैठक सोमवार को होनी है। इसमें तमाम सारे मुद्दों पर चर्चा होगी और अब सबसे अहम मुद्दा है कि कौन पार्टी का उम्मीदवार होगा, किसे चुनाव में टिकट दिया जाए। हालाँकि बीजेपी ने अलग-अलग स्तरों पर जो है इसके लिए हम कहें तो सर्वे कराया है और सर्वे के आधार पर बहुत सारे नाम देखिए ज़िले से आए हैं, यानी पाँच, कहीं पाँच का पैनल है, कहीं तीन का पैनल है, ज़िलों से ये नाम भेजे गए हैं और उस पैनल में जो नाम आए हैं उन्हीं पर चर्चा कहा जा रहा है कि ये जो प्रदेश चुनाव समिति है उसकी बैठक में होगा, यानी पाँच नामों पर चर्चा होगी और फिर ये जो चुनाव समिति है ये उन नामों में से दो तीन नामों को सेलेक्ट करेगी और फिर वो नाम जो है वो आला कमान को यानी दिल्ली भेजे जाएँगे, क्योंकि जो आखिरी निर्णय होगा वो संसदीय बोर्ड ही लेगा और वही तय करेगा कि कहाँ से किसे टिकट दिया जाए। लेकिन इस बैठक में कुछ ऐसे भी सदस्य हैं जो बीमार हैं, कुछ लोगों को कोरोना हुआ है, तो ये भी कहा जा रहा है कि बैठक में कुछ लोग वर्चुअल माध्यम से भी जुड़ेंगे, यानी कुछ लोग तो यहाँ पार्टी कार्यालय पर आएँगे, यहाँ बैठक में शामिल होंगे, जिनमें मुख्यमंत्री हैं, दोनों उप मुख्यमंत्री हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं, इसका कैबिनेट मंत्री ब्रजेश पाठक हैं और तमाम अन्य लोग जो हैं, इनमें सांसद रमापति त्रिपाठी भी हैं। ये सब लोग यहाँ आएँगे और जो जिनकी तबीयत नहीं ठीक है, जैसे केंद्रीय राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल कोरोना से संक्रमित हैं तो वो वर्चुअल जुड़ेंगे। इसके अलावा राधा मोहन सिंह की भी कहा जा रहा है कि तबीयत ठीक नहीं है, वो भी वर्चुअल माध्यम से जुड़ेंगे। महामंत्री संगठन सुनील बंसल भी इस प्रदेश चुनाव समिति का हिस्सा है, लेकिन उनकी भी तबीयत ठीक नहीं है, वो भी वर्चुअल तरीके से जुड़ेंगे। इस अगर हम कहें जो प्रदेश चुनाव समिति, इसकी पहली बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि पहले चरण के लिए अधिसूचना 14 तारीख को ही जारी हो जाएगी। 21 जनवरी जो है वो नामांकन की आखिरी तारीख रहेगी और उससे पहले ना केवल पहले चरण के लिए बाकी जो अन्य छह चरण भी होंगे और जो अगर हम कहें 10 मार्च को नतीजे आएँगे। कोशिश यही है बीजेपी की कि किस तरीके से इस बार चुनाव मैदान में ऐसे उम्मीदवार उतारे जाए जो जनता के बीच लोकप्रिय हों, यानी जिनकी पॉपुलैरिटी लोगों के बीच हो। क्यों? क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा है कि बीजेपी ने अपने जो सर्वे कराए हैं, जितने भी सर्वे कराए हैं, उनमें एक चीज़ कॉमन है और वो है कि जो विधायक है, नाराज़गी जनता की उन विधायकों से है। और इसीलिए बार बार कहा जा रहा है कि इस बार सौ से ज़्यादा विधायकों के टिकट कट सकते हैं। हालांकि कल ABP Ganga पर खुद प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने कहा था कि किसी भी विधायक का टिकट नहीं कटेगा, पर यह भी कहा कि सब कुछ संसदीय बोर्ड जो है वो तय करेगा। और अब जब ये बैठक सोमवार को रखी गई है प्रदेश चुनाव समिति की, तो इसमें भी जो उम्मीदवार होंगे उनके नामों पर ही चर्चा होगी। कैमरा हरिओम के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।